नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं आज सातवें दिन कैसा रहा भारत का प्रदर्शन Asian Games 2023 के अंदर। आज का दिन भारतीय खिलाड़ियों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहा, क्योंकि भारतीय खिलाड़ियों ने आज आज शूटिंग के अलावा दूसरे खेलों में भी सोने का मेडल जीता। squash Gold medal की चमक वैसे तो काफ़ी अनु, अनूठी होती है, पर अगर Gold medal पाकिस्तान को हराकर जीता जाए तो मेडल की चमक चौगुनी हो जाती है। आज squash में भारतीय टीम ने पाकिस्तान को दो एक से हराकर Gold medal अपने नाम किया और साथ ही ग्रुप स्टेज में मिली हार का बदला भी लिया। भारतीय खिलाड़ियों जिनमें अभय सिंह, महेश और सौरभ घोषाल ने ज़बरदस्त खेल दिखाया और ये मेडल अपने नाम किया। टेनिस, भारत का दूसरा Gold medal रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की मिक्स्ड जोड़ी की टीम से आया। भारतीय जोड़ी ने चाइनीज़ ताइपाई की जोड़ी को हराकर ये मेडल अपने नाम किया। Shooting shooting में आज भारतीय मिक्स टीम ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया। 10 मीटर एयर पिस्टल के मुकाबले में सरबजोत और दिव्या एस की जोड़ी ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया। इसके अलावा शूटिंग में ट्रैप मैन के टीम मुकाबले में आज भारत की टीम फेज़ वन के बाद दूसरी पोजीशन पर रही और महिला ट्रैप टीम फोर्थ पोजीशन पर रही। कल फेज़ टू और फाइनल के मुकाबले होंगे। वॉलीबॉल वॉलीबॉल में महिला टीम के मुकाबले में ग्रुप स्टेज के मुकाबले में आज भारतीय टीम को भारतीय टीम को नॉर्थ कोरिया से हार का सामना करना पड़ा। तीन गुना तीन बास्केटबॉल तीन गुना तीन बास्केटबॉल के अंदर भारतीय पुरुष टीम को ईरान की टीम से सत्रह उन्नीस के साथ क्वार्टर फाइनल में हार का सामना करना पड़ा। वहीं भारतीय महिला टीम ने पहले मलेशिया को सोलह छः से हराकर क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह पक्की, पर क्वार्टर फाइनल में चाइनीज़ ताइपाई ने दस इक्कीस से हराकर बाहर कर दिया। एथलेटिक्स एथलेटिक्स में मैन लॉन्ग जंप के अंदर मुरली श्रीशंकर और जैस्मिन एल्ड्रिन ने फाइनल में क्वालिफाई कर लिया है। वहीं मैन 1500 मीटर रेस के अंदर जिनसन जॉनसन और अजय कुमार सरोज ने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। महिला 100 मीटर हर्डल के अंदर ज्योति याराजी और निथ्या रामराज ने भी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। पर पुरुष 400 मीटर रेस के फाइनल मुकाबले में मोहम्मद अजमल पांचवीं पोजीशन पर रहे। वहीं महिला 400 मीटर रेस के फाइनल के मुकाबले में ऐश्वर्या मिश्रा फोर्थ पोजीशन पर रही। पर पुरुष 10,000 मीटर रेस के अंदर कार्तिक कुमार और गुलवीर सिंह ने अपना पर्सनल बेस्ट देते हुए सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। बैडमिंटन बैडमिंटन में आज पुरुष टीम का मुकाबला सेमीफाइनल में साउथ कोरिया की टीम से था। भारतीय टीम ने एक कड़े मुकाबले में कोरिया की टीम को पाँच मैचेस तक चले मुकाबले में तीन दो से हराकर फाइनल के लिए अपनी जगह पक्की की। बॉक्सिंग चौवन किलोग्राम भार वर्ग में प्रीति ने कजाकिस्तान की बॉक्सर को हराकर सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की की। क्वार्टर फाइनल में ही पचहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में लवलीना बोरगोहेन ने कोरिया की बॉक्सर को पाँच जीरो से हराकर सेमीफाइनल में अपनी जगह बनाई। सचिन ने सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में कुवैत के बॉक्सर को हराकर क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह पक्की की और प्लस 92 किलोग्राम भार वर्ग में नरेंद्र बेरवाल ने ईरान के मुक्केबाज को पाँच जीरो से हराकर सेमीफाइनल का टिकट कटाया। पर इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में निशांत देव जापान के बॉक्सर से पाँच जीरो से हारकर बाहर हो गए। ब्रिज ब्रिज में आज मैन, वुमेन और मिक्स टीम के थर्ड और फोर्थ राउंड के मुकाबले खत्म हुए। भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन मिला जुला रहा। कैनोइंग कैनोइंग के स्प्रिंट मुकाबले में पुरुष और महिला खिलाड़ियों के सभी सातों इवेंट में भारतीय खिलाड़ी फाइनल में पहुंचने में कामयाब रहे। चेस चेस में मैन टीम ने आज उज्बेकिस्तान से ड्रॉ खेला और महिला टीम ने वियतनाम की टीम से जीत हासिल की। स्पीड स्केटिंग स्पीड स्केटिंग के इवेंट में भारतीय पुरुष और महिला खिलाड़ी दस हज़ार मीटर रेस में कोई भी मेडल जीतने में कामयाब नहीं हुई। टेबल टेबल टेनिस टेबल टेनिस में वुमेन डबल के मुकाबले में सुतीर्था मुखर्जी और अयाख्या मुखर्जी ने सेमीफाइनल में अपनी जगह बनाई और भारत के लिए एक मेडल भी कंफर्म किया। हॉकी हॉकी में आज ग्रुप स्टेज में भारत का मुकाबला पाकिस्तान से था। भारतीय टीम ने आज बेहद ही बेहद ही शानदार खेल दिखाते हुए पाकिस्तान को दस दो से हराकर यहां पर ग्रुप स्टेज में अपनी स्थिति को मजबूत किया। वेटलिफ्टिंग वेटलिफ्टिंग में आज भारत को निराशा का सामना करना पड़ा। उनचास किलोग्राम भार वर्ग में मेडल की प्रबल दावेदार मीराबाई चानू का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा और वो और वो फोर्थ पोजीशन पर रही। वहीं पचपन किलोग्राम भार वर्ग में बिंदिया रानी देवी ने पांचवीं पोजीशन पर अपना मुकाबला खत्म किया। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।